ओम शान्ती आज है 27 सितंबर 2019 की साकार मुरली सुनते हैं मुरली की मुख्य पोईंट्स आज बाबा ने हमें नया टाइटल दिया है कहा तुम हो सच्चे सेलवेशन आर्मी इस दुख धाम में जो सब की नईया फसी हुई है तुम उनको सेलवेश करते हो फिर कहा तुम लाइट आउस भी हो तुम उठते बैठते और चलते फिरते लाइट होकर रहो सभी को शंतिधाम और सुक धाम का राश्चा बताते रहो फिर बाबा ने कहा हिंसा करने वाले कांटे नहीं बनो तुम्हे तो अफूल अर्थात अहिंसक बनना है पावन भी जरूर बनना है आगे कहा वैसे तो भगवान को सब याद करते हैं लेकिन जब ज्यान सहित याद करो तब पाप कटे शरीर से डिटेच होकर अर्थात अपने क्वात्म समझ बाप को याद करना है इस याद से ही बल मिलता है फिर कहा जब तक जीना है बाप को याद करना है जब याद में बैठो तो अटेंशन देकर बैठो बुद्धी बाप में ही लगी रहे और लास्ट में कहा याद एक शुबाबा को ही करना है और किसी को याद करने का कोई फायदा नहीं एक सत्गुरु बाप ही है जो सब को तारते हैं इसलिए अब किसी गुरु आदि की दरकार नहीं अब सुनते हैं महवाकियों को विसार से ओम शांती, मुरली का सार, मीठे बच्चे तुम सर्व आत्माओं को कर्म बंधन से सल्वेज करने वाले सल्वेशन आर्मी हो, तुम्हें कर्म बंधन में नहीं फसना है प्रशन, कोन सी प्रेक्टिस करते रहो तो आत्मा बहुत बहुत शक्तिशाली बन जाएगी उत्तर, जब भी समय मिले, तो शरीर से डिटेच होने की प्रेक्टिस करो डिटेच होने से आत्मा में शक्ती वापिस आएगी उसमें बल भरेगा तुम अंडर ग्राउंड मिलेटरी हो तुम्हें डारेक्शन मिलता है अटेंशन प्लीज अर्थात एक बाप की याद में रहो अशरीरी हो जाओ ओम शान्ती ओम शान्ती का अर्थ तो बाप ने अच्छी रिती समझाया है जहां मिलेटरी खड़ी होती है वे फिर कहते हैं अटेंशन उन लोगों का अटेंशन माना साइलेंस यहाँ भी तुमको बाप कहते हैं अटेंशन अर्थात एक बाप की याद में रहो मुख से बोलना होता है नहीं तो वासो में बोलने से भी दूर होना चाहिए अटेंशन बाप की याद में हो बाप का डारेक्शन अथ्वा श्रीमत मिलती है तुमने आत्मा को भी पहचाना है बाप को भी पहचाना है तो बाप को याद करने बिगर तुम विकर्मा जीत अत्वा सतो प्रधान पवित्र नहीं बन सकते मूल बात ही यह है बाप कहते हैं मीठे मीठे लाड़ले बच्चों अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो यह हैं सब इस समय की बातें जो फिर वह उस तरफ ले गए हैं वह भी मिलेटरी हैं तुम भी मिलेटरी हो अंडरग्राउंड मिलेटरी भी होती है न गुम हो जाते हैं तुम भी अंडरग्राउंड हो तुम भी गुम हो जाते हो अर्थात बाप की याद में लीन हो जाते हो इसको कहा जाता है अंडरग्राउंड कोई पहचान ने सके, क्योंकि तुम गुप्त हो ना, तुम्हारी याद की यत्रा गुप्त है, सिर्फ बाप कहते हैं मुझे याद करो, क्योंकि बाप जानते हैं, याद से ही इन विचारों का कल्यान होगा अब तुमको बिचारा कहेंगे न, स्वर्ग में बिचारे होते नहीं, बिचारे उनको कहा जाता है, जो कहां बंधन में फसे रहते हैं, ये भी तुम समझ से हो, बाप ने समझाया है, तुमको लाइट हाउस भी कहा जाता है, बाप को भी लाइट हाउस कहा जाता है, बाप पड़ी समझाते हैं, एक आख में शांतिधाम, दूसरी आख में सुखधाम रखो, तुम जैसे लाइट हाउस हो, उटते, बैठते, चलते, तुम लाइट होकर रहो, सब को सुखधाम, शांतिधाम का राश्सा बताते रहो, इस दुखधाम में सब की नईया अटक पड़ी है, तभी तो कहते हैं, नईया मेरी पार लगाओ, हे मांजी, सब की नईया फसी पड़ी है, उनको सल्वेज कोन करे, वे कोई सल्वेशन आर्मी तो है नहीं, ऐसे ही नाम रख दिया है, वासो में सल्वेशन आर्मी तो तुम हो, जो हरे एक को सल्वेज करते हो, जब पांच विक सारों की जंजीरों में अटक पड़े हैं, इसलिए कहते हैं, हमको लिब्रेट करो, सल्वेज करो, तो बाप कहते हैं, कि इस याद की यत्रा से तुम पार हो जाएंगे, अभी तो सब फसे हुए हैं, बाप को बागवान भी कहते हैं, इस समय की ही सबी बाते हैं, तुमको अपन करने आते हैं वो तो पवित्र आत्माई ही आती हैं वह तो अपवित्र होने सकें पहले पहले जब आते हैं तो पवित्र होने कारण उनकी आत्मा वशरीर को दुख मिलने सकें क्योंकि उन पर कोई पाप है नहीं हम जब पवित्र हैं तो कोई पाप नहीं होता है तो दू जिनकी फिर डिनाइस्टी भी चलती है, सिख धरम की भी डिनाइस्टी है, सन्यासियों की डिनाइस्टी थोड़े ही चलती है, राजाएं थोड़े ही बने हैं, सिख धरम में महराजा आदी हैं, तो वह जब आते हैं सापना करने, तो वह नई आत्मा आती हैं, क्राइस्ट ने आकर क्रिश्चन धर्म सापन किया बुद्ध ने बोधी इबराहिम ने इसलाम सब के नाम से राशी मिलती है देवी देवता धर्म का नाम नहीं मिलता है निराकार बाप ही आकर देवी देवता धर्म की सापना करते हैं वह देधारी नहीं है और जो धर्म सापक हैं उनकी देह क नाम है वह तो देहधारी नहीं डिनाइस्टी नई दुनिया में चलती है तो बाप कहते हैं बच्चे अपने को रूहानी मिलेटरी जरूर समझो उन मिलेटरी आदी के कमांडर आदी आते हैं केते हैं अटेंशन तो जट खड़े हो जाते हैं अब वे तो हर एक अपने अपने गुरु को याद करेंगे या शान्त में रहेंगे प्रंतु वे जूटी शान्ती हो जाती है। तुम जानते हो हम आत्मा हैं हमारा धर्म ही शान्त हैं फिर याद किसको करना है अभी तुमको ग्यान मिलता है। ग्यान सहित याद में रहने से पाप कटते हैं, ये ग्यान और कोई को नहीं है, मनुष्य ये थोड़े ही समझ से हैं, हम आत्मा शांत स्वरूप हैं, हमको शरीर से डिटेच हो बैठना है, यहां तुमको वे बल मिलता है जिससे तुम अपने को आत्मा समझ बाप की याद में बैठ सकते हो, बाप समझाते हैं कैसे अपने को आत्मा समझ डिटेच हो कर बैठो, तुम जानते हो, हम आत्माओं को अब वापिस जाना है, हम वहां के रहने वाले हैं, इतने दिन घर भूल गए थे, और कोई थोड़े ही समझ से हैं, हमको घर जाना है, पतित आत्मा तो वा पिस जाने सके, ना कोई ऐसा समझाने वाला है, कि किसको याद करो, बाप समझाते हैं, याद एक को ही करना है, और कोई को याद करने से क्या फाइदा, समझो भक्ती मार्ग में शिव शिव कहते रहते हैं, मालुम तो किसको है नहीं, कि इससे क्या होगा, शिव को याद करने से पाप कटेंगे ये किसको भी पता नहीं है आवाज सुनाई देगा सो तो जरूर आवाज होगा ही इन सब बातों से कोई फायदा नहीं बाबा तो इन सब गुरुओं से अनुभवी है ना बाप ने कहा है ना हे अरजुन इन सब को छोड़ो सत्गुरु मिला तो इन सब की द सरकार नहीं सत्गुरु तारता है बाप कहते हैं मैं तुम्हें आसुरी संसार से पार ले जाता हूं विश्य सागर से पार जाना है ये सब बातें समझाने की है मांजी तो वैसे नाव चलाने वाला होता है प्रन्तु समझाने लिए ये नाम पड़ गए है उनको कहा जाता है प्रानेश्वर बाबा अर्थात प्रानों का दान देने वाला बाबा वे अमर बना देते हैं प्रान आत्मा को कहा जाता है आत्मा निकल जाती है तो कहते हैं प्रान निकल गए फिर शरीर को रखने भी नहीं देते हैं आत्मा है तो शरीर भी तंद्रूस है आत्मा भिगर तो शरीर में ही बांस हो जाती है, फिर उनको रख करके क्या करेंगे, जानुवर भी ऐसा नहीं करेंगे, सिर्फ एक बंदर है, उनका बच्चा मर जाता है, बांस होती है, तो भी उस मुर्दे को छोड़ेंगे नहीं, लटकाए रहेंगे, वे तो जानुवर हैं, तुम तो मनुष मनुष्य हो न, शरीर छोड़ा तो कहेंगे जल्दी उनको बाहर निकालो, मनुष्य कहेंगे स्वर्ग पधारा, जब मुर्दे को उठाते हैं, तो पहले पैर शमशान तरफ करते हैं, फिर जब वहां अंदर घुस से हैं, पूजा दी कर समझ से हैं, अब ये स्वर्ग जा र देते हैं, तुमने क्रिशन को भी अक्यूरेट दिखाया है, नर्क को लात मार रहा है, क्रिशन का ये शरीर तो नहीं है, उनका रूप तो बदलता है, कितनी बातें बाप समझा कर, फिर कहते हैं मन मना भव, यहां आकर जब बैठते हो तो अटेंशन, बुद्धी बाप में लगी रहे, तुम्हारी अटेंशन फोरेवर है, सदा के लिए है, जब तक जीना है, बाप को याद करना है, याद सही जनम जनमांतर के पाप कटते हैं, याद ही नहीं करेंगे, तो पाप भी नहीं कटेंगे, बाप को याद करना है, याद में आखें कभी बंद नहीं करनी ह सन्यासी लोग आखे बंद कर बैठते हैं, कोई-कोई तो स्री का मुँ भी नहीं देखते हैं, पट्टी बांध कर बैठते हैं, तुम जब यहां बैठते हो, तो रच्ता और रच्ना के आदी मद्यंत का स्वधर्शन चकर फिराना चाहिए, तुम लाइट हाउस हो ना, यह हैं दुख धाम, एक आख में दुख धाम, दूसरी आख में सुख धाम, उटते बैठते अपने को लाइट हाउस समझो, बाबा भिन-भिन नमोने से बताते हैं, तुम अपने भी संभाल करते हो, लाइट हाउस बनने से अपना कल्यान करते हो, बाप कोई याद जरूर करना है, पहचान वाले भी बहुत मिलते हैं, वे तो एक दो को रामराम करते हैं, उनको बोलो, आपको पता है, ये दुख धाम है, वो है शान्ती धाम और सुख धाम, आप शान्ती धाम सुख धाम में चलना चाहते हो, ये तीन चित्र किसको समझाना तो बहुत सहज है, आपको इशा लाइट हाउस भी इशारा देता है ये नईया है जो रावन की जेल में लटक पड़ी है मनुष्य मनुष्य को सेल्वेज कर नहीं सकते वे तो सब हैं आर्टिफिशल हद की बाते ये हैं बेहद की बात सोशल सोसाइटी की सेवा भी वह नहीं है वासों में सच्ची सेवा यह है सभी का बेडा पार करना है तुम्हारी बुद्धी में हैं मनुष्यों की क्या सर्विस करें पहले तो कहना है तुम गुरु करते हो मुक्ती धाम में जाने के लिए बाप से मिलने के लिए परंतु कोई मिलता नहीं मिलने का रास्ता बाप ही बतलाते हैं वह समझ से हैं ये श ये बाप ने तुमको सब कुछ समझाया है तुमने चित्र में दिखाया है एक को याद करना है जो भी धर्म सापक हैं वे भी ऐसे इशारा देते हैं कि एक को याद करना है क्योंकि तुमने शिक्षा दी है तो वे भी ऐसे इशारा देते हैं साहेब को जपो, वे बाप है सत्गुरु, बागी तो अनेक प्रकार की शिक्षाएं देने वाले हैं, उनको कहा जाता है गुरु, अशरीरी बनने की शिक्षा कोई जानते नहीं, तुम कहेंगे शिव बाबा को याद करो, वो लोग शिव के मंदिर में जाते हैं, तो हमेशा श इसको बाबा नहीं कहते हैं, प्रन्तु वे तो निराकार नहीं है, शरीर धारी है, शिव तो है निराकार, सच्चा बाबा, वे तो सब का बाबा हुआ न, सब आत्माई अशरीरी हैं, तुम बच्चे यहाँ जब बैठते हो, तो इस धुन में बैठो, तुम जानते हो कि हम क ऐसे फंसे हुए थे अब बाबा ने आकर राश्चा बताया है बाकी सब फंसे हुए हैं छुटते नहीं सजाएं खाकर फिर सब छुट जाएंगे तुम बच्चों को समझाते रहते हैं मोचरा खाकर थोड़ी मानी अर्थात रोटी लेनी हैं मोचरा बहुत खाते हैं तो पद हो जाता है मानी अर्थात रोटी कम मिलती है थोड़ा मोचरा अर्थात थोड़ी सजा खाई तो मानी अच्छी मिलेगी ये है कांटू का जंगल सब एक दो को कांटे लगाते रहते हैं स्वर्ग को कहा जाता है गार्डन ओफ अल्ला क्रिश्चन लोग भी कहते हैं सिर्फ देखा तो इसमें क्या हुआ देखने से कोई जा नहीं सकते जबकि बाप को पहचाने और नौलेज ले सब तो आने सके देवताएं तो वहाँ बहुत थोड़े होते हैं अभी इतने हिंदू हैं अस्वल में देवताएं थे ना प्रंतु वे थे पावन ये हैं पतित पतित को देवता कहना शोभेगा नहीं ये एक ही धर्म है जिसे धर्म भरष्ट करम भरष्ट कहा जाता है आदिसनातन हिंदू धर्म कह देते हैं देवता धर्म का कोलम ही नहीं रखते हैं हम बच्चों का मोस्ट बिलोड बाप हैं जो तुम को क्या से क्या बना देते हैं कि देवताओं के पैर भी पुरानी तमो प्रधान स्रुष्टी पर नहीं आते तो फिर बाप कैसे आएंगे बाप तो है निराकार उनको तो अपना पाओं है नहीं इसलिए इन में प्रवेश करते हैं अब तुम बच्चे इश्वरिय दुनिया में बैठे हो वो सब हैं आसुर तुम समझ से हो हम ने देवी संसार में हैं ने आसुरी संसार में हैं हम इश्वरिय संसार में हैं बाप आए हैं हमको घर ले जाने के लिए बाप कहते हैं वे मेरा घर है तुम्हारे खातिर मैं अपना घर छोड़ कर आता हूं भारत सुखधाम बन जाता है तो फिर मैं थोड तुम बनते हो, हम ब्रह्मार्ण के मालिक हैं, ब्रह्मार्ण में सब आते हैं, अभी भी वहां मालिक बन बैठे हैं, जिनको बाकी आना हैं, प्रन्तु वह आकर विश्व का मालिक नहीं बनते हैं। ब्रामनी का काम है जाच कर लाना, तुम जानते हो कि आत्मा ही शरीर धारन कर पार्ट बजाती हैं, उनको अविनाशी पार्ट मिला हुआ है। अभी धारना के लिए मुख्ये सार, पहली पॉइंट, लाइट हाउस बन सबको शांती धाम, सुखधाम का राश्सा बताना है। सबकी नईया को दुखधाम से निकालने की सेवा करनी है, अपना भी कल्यान करना है। दूसरी पॉइंट, अपने शां स्वरूपस्थिती में सित्थ हो, शरीर से डिटेच होने का अभ्यास करना है, याद में आखे खोल कर बैठना है, गुद्धी से रच्ता और रचना का सिम्रण करना है। आज का वर्दान, इस अलोकिक जीवन में संबंद की शक्ती से अविनाशी सनहे और सहयोग प्राप्त करने वाली स्ट्रेस्ट आत्मा भव। इस अलोकिक जीवन में संबंद की शक्ती से अविनाशी सनहे और सहयोग प्राप्त करने वाली स्ट्रेस्ट आत्मा भव। और सहयोग सदा प्राप्त होता रहता है तो आपके पास संबंद की शक्ती है। इस रेस्ट अलोकिक जीवन वाली शक्ती संपन्न वर्दानी आत्माए हो। इसलिए अरजी करने वाले नहीं सदा राजी रहने वाले बनो। कोई भी प्लैन विदेही साक्षी बन सोचो और सेकिंड में प्लेन स्थिती बनाते चलो। कोई भी प्लैन विदेही साक्षी बन कर सोचो और सेकिंड में प्लेन स्थिती बनाते चलो।